5G जैसे ही लॉंच हुआ है तब इसे लोगों के मन में कहीं तरह के सवाल उठ रहे हैं जैसे क्या उन्हें 5G के लिए नया फोन लेना होगा क्या नेक्स जेनरेशन को यूज करने के लिए नहीं सीम भी जरूरत होगी और इसका कितना खर्च होगा तो चलिए इनमें से कुछ जरूरी सवालों का जवाब हम आपको दे देते हैं सबसे बड़ी जानकारी यही सामने आई है कि आपको 5G नेटर्ट इस्तिमाल करने के लिए अपनी सीम बदलने की जरूरत बिलकुल नहीं है आपकी मौजूदा सीम पर यह सेवा काम करेगी 5G लौच होने के बाद लोगों के मन में यह सवाल भी है कि अब उन्हें इसके लिए नया फोन लेना होगा तो आपको बता दे कि मार्केट में ऐसे कहीं फोन मौजूद है जो 4G हैं जिसमें 5G सीम काम कर सकती है इसलिए अपना फोन बदलने से पहले इसकी जानकारी पता जरूर करें सबसे पहले अपने स्मार्ट फोन की सेटिंग में जाए Mobile Network Option या Head to Connection में देखे Network Mode पर जाकर 5G, 4G, 3G, 2G में से विकल्प चुने 5G को सेलेक्ट करने के बाद आप इस इस्तमाल कर पाएंगे स्मार्ट फोन चलाने वाले लोग 5G नेटर के बारे में पता कर सकते हैं एटल यूजर्स एटल थेंक्स एप पर जाकर अपने मौजूदा स्मार्ट फोन के लिए 5G कंपिलबिटी चेक कर सकती हैं इसी तरह अनिनेटर हुई अपने अपनी जानकारी महां दे रहे हैं